कि दोस्ता सब एक लेकर आचुका हूँ एक न्यू बड़े उसी वीडियो पोजेट क्या दोस्ता आभी चाहते हो कुछ इस पर करका एक बड़े इस वीडियो क्रेट करके किसी की भी बड़े में विस्ट करना तो आज की इस वीडियो में मैं आप से भी को सिखाऊंगा कुछ इस पर करका आपको बड़े इस्टेट आज वीडियो किस तरह से क्रियेट करना है और दोस्तो इस तरह का जो बड़े इस्टेट आज वीडियो है आप लोग किसी के भी पिक्चर से बना सकते हो अगर दोस्तो खुछ से क्रेट करना चाहते हो तो इस वीडियो का आप लो करना है दोस्ता आप लोग काइन मस्टर एप को जैसे ओपन करोगे आपका काइन मस्टर का इंटरफरेस आपको दोस्तो कुछ इस परकार का दिखिने को मिलेगा तो सबसे पहले आपको create new के option पर click करके आपको select करना है 16 is to 9 उसके आपको नीचे create का option मिलेगा यहां पर आपको click करके आपको एक बाड बेक आ आजाना है left side की middle में आपको एक setting option मिलेगा इसमें आपको click करके नीचे आ जाना है दोस्तो editing पर और आपको दोस्तो उपल photo duration का जो length आपको 4 second कुछ इस परकार से रखना है अगर चाहते हो photo का length थोड़ा लंबा हो आप 4.5 second भी रख सकते हो आपको दोस्तो photo display mode को कर लेना है fill screen fill screen करने के बाद दोस्तो आपको transaction duration को 1.5 second पर रखना है और दोस्तो एक बार आपको bake आ जाना है bake आ जाने के बाद आपको हिया पर एक media का option मिलेगा इस media option पर जाकर आपको 30 second भीडियो के लिए कम से कम 10 से 12 photo add करना है दोस्तो हिया पर photo add करने के बाद आपका video का interface कुछ इस परकार का दिखने को मिलेगा अगर दोस्तो मान लो photo add करने के बाद अगर आपको photo का interface कुछ इस परकार से अगर दोनों side से छोटा होडा है तो आपको दोस्तो नीचे जो photo दिखने को मिल रही है आपको click करना है और आपको हिया पर pen and zoom का option दिखने को मिलेगा तो इसमें आपको click करना है और आपको क्या करना है दोनों उगले से इस परकार से आपको photo को zoom कर लेना है और आपको frame में adjust करके बेठे लेना है और आपको double line जो आपको side में दिखने को मिल रहा है इसमें आपको click कर लेना है तो इसी परकार से आपको वीडियो के आन तक सही फोटो को करना है जो की मैं पहले से ही कर चुका हूँ next आपको दोस्तों यहाँ पर जो एक माईनिस का इकन दिखिनों को मिल रहा है इसमें आपको कलिक करना है और अकलिक करने के बाद दोस्तों आपको transaction effect को add करना है ठीक है तो simply से दोस्तों यहाँ पर minus का icon पर click करके आपको दोस्तों यहाँ पर transaction पर आजाना है line walker में ठीक है दोस्तों यह जो line walker वाला transaction effect है आपको यह homeball icon दीखिनों को मिल रहा है इसके अंदर आपको मिल जाएगा तो सबसे पहले आपको 03 को select करना है और नीचे apply to all कर लेना है उसके बाद आपको select करना है दोस्तों 06 को ठीक है 01 से लेके दोस्तों 06 तक कुछ इस प्रकार से आपको add कर लेना है ठीक है तो दोस्तों यहाँ पर वीडियो के end तक adjust हो जाने के बाद आपको first photo में क्लिक करके first photo का length को आपको थोड़ा बहुत इस तरह से कमा लेना है और last में चले जाना है last photo का length करीब 30 सेगन के आसपास रखना है ठीक है रखने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है seizureable option पर क्लिक करके right side इसको trim करना है और trim करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है ऊपर एक arrow icon दीखने को मिलेगा इसमें आपको क्लिक करना है और आपको हिहाँ पर resolution को करना है 1080p frame rate को करना है 60 fps और bright को थोड़ा बढ़ा लेना है और इस जखापर आपको video save-based का option मिलेगा यहाँ पर video को save-based कर लेना है ठीक है जैसे दोस्तों video save-based हो जाएगा आपको पुड़ा बेक आजाना है ठीक है और बेक आजाने के बाद दोस्तों इस परकार से आपको photo में क्लिक करना है और नीचे आपको मिलेगा विगनेट का option तो इस तरह से आपको विगनेट को न कर लेना है वीडियो के effect option पर दोस्तों आजाना है basic effect पढ़ा कर blurbler effect को लेना है और इस तरह से वीडियो के 4 और blurbler करना है setting option पर जाकर 3 करना है और blurbler का जो लेनते इस परकार से आपको लेकर चले जाना है वीडियो के end तक ठीक है वीडियो के end तक लेकर जाने के बाद starting position पर आजाना है आजाने के बाद दोस्तों यहाँ पर layer option पर click करके आपको media option पर आना है इस बाद दोस्तों आपको क्या करना है आपको template वीडियो को लेना है दोस्तो template वीडियो को लेने के बाद आपको split screen पर जाकर इसको fill screen करना है और थोड़ा नीचे मिलेगा आपको दोस्तो blending option तो दोस्तो यहाँ पर blending में क्लिक करके आपको select करना है screen स्क्रीन को select करने के बाद फिर चलिया option पर क्लिक करके इस बार आपको media option पर जाना है इस बार आपको export वाला वीडियो को लेना है दोस्तो एक्सपोर्ट वाला वीडियो को लेने के बाद इसको इस तरह सापको size को rotate करना है जहाँ पर दोस्तो फ्रेम का size है और दोस्तो इस frame के ऊपर मैं आपको सफे से एड़ेस्ट करके वाला वीडियो को बैठना है और इस तरह से Zoom आपको छोटा कर लेना है अगर दोस्तों यहाँ पर ठीक से एड़ेस्ट मतलब दोस्तों नहीं हो रहा है तो आप यहाँ पर दोस्तों आपको एक option मिलेगा दोस्तों transform इसमें जाकर लिए फ्रैट करके adjust कर सकते हो जैसे दोस्ते एड़िए हो जाएगा उपर цен पर किलिक करकर फोर्त मिर्जार की निमना करके लेना है और इस तरह वाला सेप्स मिलेगा इसको आपको ले लेना है और लेने के बाद दोस्तों यहां पर हाट को थोड़ा आपको दोस्तों उपर एड़ेस्ट करके बेठे लेना है और फोटो को मीडिल में अच्छे से एड़ेस्ट करके बेठे लेना ठीक है तो दोस्तों यहां पर आपको हाट क करके आपको उपर नीच करके बैठे लेना है और उपर थी डॉट पर किलिक करके फॉर्ट नमर अप्शन को सिलेट करना है अगर दोस्तों यहां पर आप लोग देख रहो फ्रेम से थोड़ा बाहर हो रहा है तो क्रोपिंग अप्शन के अंदर में आपको फैदर को थोड़ा बढ़ा लेना है ठीक है बढ़ाने के बाद इस बार आपको इसको लेकर चला जाना है वीडियो के एंड तक तो इसी परकार से आपको नीचे दोनों वाला फ्रेम में भी फोटो एट करना है तो मैं फटा पर चेट कर लेता हूँ हूँ दोस्तो तीन फोटो को अच्छे से अड़ेस्ट करके बेठाने के बाद आपको layer option पर जाकर text option पर जाना है और आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको नाम को लिखना है जिस नाम से आप लोग बड़े विडियो बना रहे हो और आप double A के option पर जाकर जो भी आपका front इस्टाल है जो भी select करना चाहते उसको कर लेना है और इस जगा पर आपको अची तरीके से adjust करके बेठाना है और इसका जो lane थे इस प्रकार्ट से आपको लेकर चले जाना है आपको वीडियो के end तक ठीक है और वीडियो के end तक लेकर जाने के बाद दोस्तों आपको आजाना starting position में और दोस्तों एक बार आपको वीडियो का प्ले करके देख लाना है किस तरह से आपको वीडियो editing हुआ है अगर दोस्तों मेरे तरह editing करेट करते हुआ है अगर आपको कोई भी दिक्केत आ रहा है तो प्लीज मुझे comment करके जरूर बताना तरह के वीडियो में दोस्तों इतना ही था वीडियो का आप सभी को अगर पसंद आया है तो प्लीस लाइक से रूख कमेंच जरू करना तो मिलते हैं दोस्तों एक new interesting यह वीडियो के साथ तरह के वीडियो में दोस्तों इतना ही था